Hello students, welcome back to my stableclass channel. तो डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे athingofbeauty का central idea, जो कि class 12 के board exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो को बिना स्किप किए एकदम अंत तक देखते रहना। देखिए, athingofbeauty सौंदर्य की वस्तुएं, ठीक है। The poem athingofbeauty is the composed by John Keats. The poem Kavita athingofbeauty is है कंपोज्ड रचित बाय जोहन कीट्स, जोहन कीट्स के द्वारा। यह कविता athingofbeauty John Keats के द्वारा रचित है। In the poem the poet tells that the beautiful things are the source of great joy and happiness. In the poem, इस कविता में, द पोएट कवि टेल्स बताता है, इस कविता में कवि बताता है that the beautiful things are the source of great joy and happiness. That की द ब्यूटीफुल थिंग्स सुंदर वस्तुएं आर हैं द सोर्स स्रोत ऑफ ग्रेट जॉय बड़े आनंद का एंड हैप्पीनेस खुशियों का। इस कविता में कवि बताता है कि सुंदर वस्तुएं बड़े आनंद का और खुशियों का स्रोत हैं। आगे देखिए, therefore beautiful things are the worth treasuring. Therefore इसलिए ब्यूटीफुल थिंग्स सुंदर वस्तुएं आर हैं वर्थ ट्रेजरिंग बहुमूल्य खजाना, इसलिए सुंदर वस्तुएं बहुमूल्य खजाना हैं। देखिए, with the passing of time समय बीतने के साथ साथ athingofbeauty become more joyful, सुंदर वस्तुएं बीकम हो जाती हैं मोर अधिक जॉयफुल आनंददायक। समय बीतने के साथ साथ सुंदर वस्तुएं और भी अधिक आनंददायक हो जाती हैं। Creation of God provide energy and happiness and make us feel happy. Creation Rachna of God ईश्वर की, ईश्वर की रचना प्रोवाइड प्रदान करती है एनर्जी ऊर्जा एंड और हैप्पीनेस खुशियां। ईश्वर की रचना ऊर्जा और खुशियां प्रदान करती है। And make us feel happy, and means और मेक अस हमें फील हैप्पी खुशी का एहसास कराती है और हमें खुशी का एहसास कराती है। तो डियर स्टूडेंट, इस प्रकार से athingofbeauty का central idea कंप्लीट हुआ। यदि आप इस प्रकार से board exam में लिख कर आएंगे तो आपको एकदम फुल मार्क्स मिलेंगे। तो डियर स्टूडेंट, ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।